हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है निलियस कुमार और आप देख रहा है एक स्पोर्ट कम किसे फसल उत्पादक पर्थम देश के बारे में आप जानकारी प्राप करेंगे एक्जाम की द्रिष्टी से बहुत ही महतुपुन है एक से दो कोश्चन आपके हर एक्जाम में इसस निश्चित रूप से पूशे जाते हैं कि देखते हैं चावल उत्पादक देश में अग्रणी देश जो है वह चीन है जासे चावल और चासे चीन है एक ट्रिक के माध्यम से हम समझेंगे चावल गेहूं चावल गेहूं जैसे चावल गेहूं हुआ उसी तरह आलू पियाज हुआ तंबाकु मुझ फली हुआ चावल गेहूं आलू पियाज तंबाकु मुझ फली ये सब भोजन करने के बाद चीन वाले चाए भी पीते हैं तो चावल गेहूं आलू प्याज मुँफली तमाखूं तो यह ट्रिक के माद्ध हम से देखियेगा और यह कपास के पेर की छाया में करते हैं अच्छा एक बात और है अगर इसको स्पेशल को रिलेट अगर हम करें अब देख पा रहा है गेहू का भी है चीन चाय का भी चीन है प्याज का भी चीन है आलू का भी चीन है और कपास का भी चीन है तंबाकू का भी चीन है मुंग फली का भी चीन है अब देख पा रहे होंगे चावल गेहूं आलू पियाज मुंग फली तंबाकू और चाय का पास को रिलेट करेंगे चासे चावल चासे चीन चासे चाय चासे चीन अब आलू पियाज मुंग फली इन सब फसलों में चीन सबसे अग्रनी देश है उत्पादन की द्रिष्टी से और वो यहाँ निर्याद भी करता है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चार हम लेकर चलेंगे चावल गेहूं एक हुआ अलू पियाज दो हुआ मुंग फली तमबाकू तीन हुआ और चाय का पास चार हुआ चावल गेहूं आलू पियाज तमबाकू मुंग फली कपास चार है अग्रनी उत्पादक देश जो है वह चीन है आपको याद हो गया होगा एक वर फिर से बोली है चावल गेहूं आलू पियाज तमबाकू मुंग फली कपास चार है तो इस तरह से आपको याद हो गया है अगला देखते हैं मक्का मक्का सुरू से ही अमेरिका रहा है आप अगर तो तीन साल से आप इस कोश्चन को रिपीट देख रहा है मक्का मक्का के छेतर में अमेरिका अगरनी देश रहा है अगर हम डाल की बात करें यहाँ पर आप देख पा रहे हैं डाल तो डाल भारत है और भारत में गुजरात पर्थामा स्थान पर है डाल उसके बाद मद्परदेश महारास्ट ये सब डाल उत्पादक राज्यों की स्रेणी में आते हैं तो डाल के उत्पादक में भारत अगरनी देश है डाल जूट दूद डाल जूट दूद डाल जूट और दूद किस रेणी में भारत पर्थमास्थान पर तो भारत के संदर में डाल जूट दूद आता है डाल खाते हैं या दूद खाते हैं डाल और दूद खाते हैं और जूट की खेती करते हैं अपने खेती करने के लिए सक्ति जो चाहिए इनर्जी चाहिए वह डाल और दूद से लेते हैं और जूट की खेती करते हैं तो भारत के संदर में यह तीन पुत्पादक अगरनी देशों किसरेनी में भारत को लाता है वह फसल है डाल जूट और दूद चलिए अगला देखते हैं अगला है स्वयाबिन मक्का जूआर स्वयाबिन मक्का जूआर स्वयाबिन में अगरनी देश जो है वह अमेरिका है सब कोई सोजाता है तब ही यह काम करता है यहाँ पे जूआर बटा भी बहुत आते हैं इसलिए अमेरिका अगरनी देश है जूआर में मक्का में बाजरा में ठीक है, ओके दोस्तों, याद हो गया होगा, अगला देखते हैं, सुर्ज मुख्षी, अब देखिए, एक चीज मिलाईएगा, सुर्ज का मुख्ष किधर होगा, जब सुर्ज की फसल जाई जाती है, तो जब उसमें पुस्पख खिल जाते हैं, तो वो सुर्ज की दिशा में खुले रहते हैं, मतलब सुर्ज की दिशा की और मुख्ष उनका रहता है, तो लोग काते हैं कि इसका मुख्ष किधर है, केने गया, मतलब यूक्रेन, इसका मुख्ष किधर गया, केने गया, यूक्रेन, तो आपको यह याद हो गया, अगला देखता है, कॉफी, अब हम, पहुंचे हैं, किसी पार्टी फंक्षन में, और वहाँ के सभी तमाम जो डिस है, वो अच्छा हमको नहीं लगा, कॉफी अच्छा लगा, लास्ट में जो कॉफी प्रेफर हुआ, तो वो अच्छा लगा, तो कॉफी ब्राजिल मतलब बहुत ही अच्छा, तो कॉफी बहुत ही अच्छा बनता है, कोई डिस्क अच्छा बने या ना बने, हर पार्टी फंक्षन में कॉफी अच्छा बनता है, तो कॉफी ब्राजिल, अब देख रहे हैं प्राकिर्तिक रब्बर यहाँ पर प्राकिर्तिक रब्बर थाइलेंड अब प्राकिर्तिक रब्बर जो है लेंड पर उसको रब्बर को बच्चे लोग खेलते हैं जम्प कराते हैं थाइलेंड अब थाई पर भी अब लेंड करा सकते हैं उसको जम करा सकते हैं तो रबर हुआ थाई लेंड और इस तरह से आप और सब भी जान पाए हैं चीन के बारे में भी जान पाए हैं इस तरह यह संपुल एक फसल पादा एक ट्रिक के माध्यम से आप समझ पाए है थांक्यू दोस्तो